नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको तेरह अमेजिंग टिप्स बताएँगे, तेरह आसान घरेलू नुस्खे जिसके माध्यम से आप शरीर की अनचाही बीमारी और परेशानी दूर कर सकते हैं घर बैठे। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी से शुरू करते हैं। अगर आप चैनल फर्स्ट टाइम है तो सब्सक्राइब करें फिट इंडिया को और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि दूसरे भी इससे फ़ायदा उठा सकें। टिप्स नंबर वन, एक छोटा चम्मच सोंठ का पाउडर मिला लीजिए। जी हाँ दोस्तों, एक छोटे चम्मच में सोंठ का पाउडर मिला लीजिए। इसमें थोड़ा सरसों का तेल मिलाइए। इसे अच्छी तरह से मिलाकर गाढ़ा पेस्ट बना लीजिए। इसे अपने घुटनों पर मलिए। इसका प्रयोग आप दिन या रात कभी भी कर सकते हैं। कुछ घंटे बाद इसे धो लीजिए। ये प्रयोग करने से आपके घुटनों का दर्द बहुत जल्दी आपको आराम मिलेगा। याद रखिएगा दोस्तों, एक सौंठ के पाउडर में थोड़ा सा सरसों का तेल मिला लीजिए और इसे अपने घुटनों पर मलिए। टिप्स नंबर टू, जिन लोगों को मधुमेह यानी शुगर की बीमारी है वो बैंगन का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि बैंगन में बहुत ज़्यादा मात्रा में कार्बोहाइड्रेट नामक पदार्थ पाया जाता है तथा फाइबर उच्च मात्रा में पाया जाता है। इसका सेवन करने से शरीर में शुगर का स्तर नियंत्रित रहता है। तो जिन लोगों को शुगर की बीमारी है, डायबिटीज़ की बीमारी है, मधुमेह की बीमारी है, वो लोग बैंगन का सेवन करें, उससे उनकी शुगर का लेवल कंट्रोल और नियंत्रण में रहेगा। टिप्स नंबर तीन, अगर आपके शरीर में आयरन की कमी है तो आप पोहा अधिक खाइए। आप पोहा खाएँगे, इससे आपकी आयरन की कमी दूर हो जाएगी। जो गर्भवती महिलाएँ वो पोहे का सेवन कीजिए, इससे उनके शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ जाएगी। टिप्स नंबर चार, यदि आप रोज़ाना खाली पेट सिर्फ एक महीने तक किशमिश का पानी पीते हैं तो ये आपके खून को साफ कर देता है। जी हाँ दोस्तों, जिसके कारण आपकी त्वचा चमकने लगती है और सारे किल मुहासे धीरे धीरे गायब हो जाते हैं। तो याद रखिए दोस्तों, रोज़ाना एक महीने तक खाली पेट किशमिश का पानी पीने से आपका खून साफ होता है। टिप्स नंबर पाँच, पाइनएप्पल। ये एक ऐसा फल है जिसमें पानी की मात्रा बहुत अधिक होती है। कैलोरीज में कम होने के कारण ये फल चर्बी कम करने में आपको बहुत ज़्यादा सहायता करता है। इसे आप रोज़ खाएं, नमक और नींबू डालकर सलाद बनाकर भी इसका सेवन कर सकते हैं। इसकी कैलोरीज आपके शरीर को ऊर्जावान बनाएगी। तो पाइनएप्पल का सेवन करें और अपने शरीर की होने वाली कमज़ोरी और आयरन की कमी को दूर करें। टिप्स नंबर छः, विशेषज्ञों की माने तो प्रेगनेंसी में कॉर्न खाना सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। कॉर्न यानी कि भुट्टा, इससे आपके होने वाला बच्चा आप सेहतमंद रहता है। तो जो महिलाएं प्रेगनेंसी में हैं, जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं, वो कॉर्न का सेवन करें, इससे उनको सेहत संबंधित स्वास्थ्य लाभ मिलेगा और बच्चे को भी आराम और शरीर को ऊर्जावान ताकत मिलेगी। तो कॉर्न का यानी कि भुट्टे का इस्तेमाल करें और अपने शरीर को फ़ायदा पहुंचाएं। टिप्स नंबर सात, जिन लोगों के कलाई में दर्द अक्सर रहता है, कंप्यूटर पर अधिक देर तक कार्य करने से कलाइयों में दर्द होने लगता है। इसके लिए एक आलू उबालकर गरम-गरम ही फोड़ लें। इसे कपड़े की साफ पट्टी में लपेटकर कलाई पर बांध लें। इससे कलाई के लंबे समय तक सिकाई करें।
इससे दर्द समाप्त हो जाए। याद रखिए, आलू को उबालकर कपड़े में बांधकर कलाई पे इसका सिकाई कीजिए, जिससे दर्द में आपको राहत मिलेगी और कलाई का दर्द खत्म हो जाएगा। टिप्स नंबर आठ, सौ ग्राम सरसों के तेल में 20 ग्राम देसी कपूर डालकर रख लें। जब कपूर अच्छी तरह से गल जाए तो इसको कमर पर मालिश करें। कमर दर्द में आपको लाभ होगा। तो जिन लोगों का कमर में अक्सर दर्द रहता है, वो सरसों के तेल में कपूर को मिलाएँ और उसकी मालिश करें। टिप्स नंबर नौ, जिन लोगों के पेशाब में अक्सर जलन रहती है, या ख़ासकर मर्द औरत दोनों लोगों के लिए ये प्रॉब्लम्स आजकल बहुत ज़्यादा आम हो रही है कि जिन लोगों के पेशाब में जलन रहती है, वो धनिया पाउडर एक गिलास पानी में एक चम्मच धनिया पाउडर डालकर रात भर रख लें। एक धनिया पाउडर यानी कि एक चम्मच धनिया पाउडर को एक गिलास पानी में डालकर रात भर रख लें और सुबह इसे छान कर उसमें शक्कर या गुड़ मिलाकर पी लीजिए स्वाद अनुसार। इससे पेशाब में जलन से आपको आराम मिलेगा। जो महिला या पुरुष जिनके चेहरे पर दाग धब्बे या कील मुहासे हो जाते हैं, वो आधा नींबू में एक चम्मच हल्दी पाउडर मिलाकर 30 मिनट तक मालिश करें, हल्का सा मसाज करें, फिर इसको चेहरे को धो लें। ये पेस्ट का निखार उनके चेहरे पर आराम दिलाएगा और चेहरे पर होने वाले दाग धब्बों को आसानी से मिटा देगा। टिप्स नंबर ग्यारह, रोज़ाना सोने से पहले और उठने के बाद दो तीन इलायची चबाने से थकान से राहत मिलती है। तो जो लोगों को थकान होती है, जिन लोगों को थकान होती है काम के बाद, आने के बाद, वो लोग रोज़ाना सोने से पहले और उठने के बाद दो तीन इलायची चबाएँ। चबाने से थकान से राहत मिलेगी। टिप्स नंबर बारह, सेंधा नमक हमारे शरीर में मौजूद सेरोटोनिन और मेलाटोनिन हार्मोन्स का संतुलन बनाने में मदद करता है, जिससे हमें तनाव नहीं होता। इसलिए हमें रोज़ खाने में सेंधा नमक डालना चाहिए, इससे तनाव और डिप्रेशन की समस्या दूर हो जाती है। टिप्स नंबर तेरह, जी हाँ दोस्तों, ये लास्ट और इस एपिसोड की आखिरी टिप्स है। शरीर के रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए आप गन्ने का रस का सेवन कर सकते हैं। गर्मियों में अक्सर आपके शरीर में पानी की कमी हो जाती है। सुबह रोज़ाना गन्ने का जूस पीना चाहिए। गन्ने में कई पोषक तत्व मौजूद होते हैं, जिससे आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और आपको एनर्जी मिलती है। तो दोस्तों, ये थे तेरह अमेजिंग टिप्स, एक घरेलू टिप्स, एक आसान टिप्स, जिसके माध्यम से आप अपने शरीर के होने वाली किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम्स और परेशानियों को आसानी से ख़त्म कर सकते हैं। तो ये आपको तेरह अमेजिंग टिप्स कैसी लगी, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। स्वास्थ्य से संबंधित किसी भी जानकारी के लिए आप हमारे चैनल फिट इंडिया को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।
अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपको जो कुछ सुझाव हैं हमें कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों, करीबी मित्र, रिश्तेदारों में। तो दोस्तों नेक्स्ट टाइम आपके साथ जल्द मुलाकात होगी, तब तक के लिए गुड बाय।